दोस्तों, आज के इस video के द्वारा हम ये सीखने वाले हैं कि जो हमारे पास में इस प्रकार का L&T वाली MK1 type का कॉन्टेक्टर होता है, उस कॉन्टेक्टर के साथ में किस प्रकार से हम हमारा जो float switch है उसका कनेक्शन करेंगे, जिससे कि जो हमारा float switch है उसके जरिए motor को या फिर वाटर पंप को चालू और बंद कर सकें। और जो आपका starter है उसके जरिए भी यदि आपको चालू बंद करना है तो किस प्रकार से selector switch का कनेक्शन करेंगे, इसके बारे में भी आपको पूरा डिटेल से एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, अभी के टाइम पे जो मेरा starter है, इस starter के ऊपर में यहाँ पे स्टार्ट पुश बटन है और यहाँ पे स्टॉप पुश बटन है। अब ये जो स्टार्ट पुश बटन है इसका कॉन्टैक्ट यहाँ पे दिया गया है और स्टॉप पुश बटन का कॉन्टैक्ट यहाँ पर दिया गया है। अब इसके साथ में किस प्रकार से float switch को Connect करेंगे उसको समझने के लिए मैंने यहाँ पे पूरा सर्किट डायग्राम बना दिया हूँ। जैसे कि यदि आप इस सर्किट डायग्राम में देखोगे तो यहाँ पे हमारा फेज सप्लाई है इनकमिंग वाली और यहाँ पे न्यूट्रल पावर सप्लाई है। अब यहाँ पे क्या हुआ है कि जो हमारा फेज सप्लाई है, इस फेज सप्लाई से पावर सप्लाई सबसे पहले स्टार्ट पुश बटन को जा रहा है। जैसे कि यहाँ से इनकमिंग पावर सप्लाई गया स्टार्ट पुश बटन के लिए और स्टार्ट पुश बटन से पावर सप्लाई जाएगा स्टॉप पुश बटन के लिए। तो यहाँ पे स्टार्ट पुश बटन है, इसके आउटपुट टर्मिनल से पावर सप्लाई जा रहा है स्टॉप पुश बटन के लिए और इसके बाद पावर सप्लाई जाएगा कॉन्टेक्टर के कॉइल में। अब यहाँ पे जो कॉन्टेक्टर है इसको होल्ड करने के लिए होल्डिंग सर्किट का इस्तेमाल किया गया है, ये होल्डिंग सर्किट है। अब यहाँ पे जो होल्डिंग सर्किट है, इसी होल्डिंग सर्किट के साथ में जो हमारा float switch है, मतलब कि ये वाला जो float switch है, इसका कनेक्शन करेंगे। और कनेक्शन करने के लिए हम यहाँ पे selector switch का भी इस्तेमाल करेंगे। यदि आप यहाँ पे selector switch का इस्तेमाल नहीं करोगे तो इस कंडीशन में जो आपका starter है वो starter केवल float switch के जरिए ऑपरेट होगा। आपका जो स्टार्ट पुश बटन है इसके जरिए starter चालू नहीं हो पाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो हमारा selector switch है इससे पावर सप्लाई किस प्रकार से float switch को दिया जाएगा और किस प्रकार से होल्डिंग सर्किट बनाया जाएगा, इसको हम पूरा प्रैक्टिकली समझ लेते हैं। तो दोस्तों, ये जो MK1 type का starter है, इस starter के साथ में यदि आपको float switch का कनेक्शन करना है, वो भी selector switch का इस्तेमाल करते हुए, तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, ये जो आपका स्टार्ट पुश बटन है, इस पुश बटन को जो इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड किया गया है उस पावर सप्लाई को रिमूव करना होगा। जैसे कि यहाँ पे यदि आप देखोगे तो एक वायर Connect है, ये वाली आप यहाँ पे देख सकते हैं एक वायर Connect है, तो इस वायर को रिमूव करना पड़ेगा। और इस वायर का जो दूसरा सिरा है जो कि जाके यहाँ पे जो फेज सप्लाई है उसके साथ Connect है, इसको भी आपको रिमूव करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे इसको भी रिमूव कर दिया। इसको रिमूव करने के बाद आपको लेना होगा एक वायर और इस वायर को ले जाके जिस पॉइंट से आपने वायर को रिमूव किए उसी पॉइंट के साथ Connect कर देना है। मेन पावर सप्लाई वाली जो वायर है वो भी यहाँ पे Connect था, तो इसको भी मैं यहाँ पे Connect कर देता हूँ। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है, इस सिरे को ले जाके आपका जो selector switch है, इस selector switch का जो कॉमन टर्मिनल होगा, जैसे कि इस वाले selector switch का जो कॉमन टर्मिनल है वो टर्मिनल ये वाला है, मतलब कि एक नंबर का टर्मिनल इसका कॉमन टर्मिनल है। तो इस वाले टर्मिनल के साथ मैं इस वाले वायर को ले जाके Connect कर देता हूँ। जो मैंने वायर यहाँ पे Connect किया, इसी वायर का जो दूसरा सिरा है इसको लाके मैंने इस वाले पॉइंट पे Connect कर दिया। अब ये जो selector switch है, इस selector switch को यदि मैं एक नंबर पोजीशन पे सेलेक्ट करूं तो इस कंडीशन में जो मेरा इस कॉन्टेक्टर का होल्डिंग सर्किट है वो होल्डिंग सर्किट वर्क करना चाहिए। तो इसके लिए मैं क्या करता हूं कि जो मेरा यहाँ पे ए वन टर्मिनल है, ये वाली ए वन टर्मिनल है, तो इस टर्मिनल पे एक वायर को Connect कर देता हूं। ये जो ब्लू वाली वायर है, इस वायर को लाके मैं इस पॉइंट पे Connect कर देता हूं। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको लेके जाना है और इसको ले जाके यहाँ पे जो टर्मिनल है, जिस टर्मिनल से हमने वायर को रिमूव किए थे, उसी टर्मिनल के साथ इसको Connect करना होगा। तो मैं इस वाले टर्मिनल पे इसको Connect कर देता हूँ। तो इतना कनेक्शन करने के बाद हमें क्या करना होगा, ये जो हमारा float switch है, इस float switch का जो वायर है, इन तीनों वायर में से कॉमन वाली वायर कौन सा है इसको हमें आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। और आइडेंटिफाई करने के साथ उस वाले वायर को ले जाके जो हमारा selector switch है इसके साथ कनेक्शन करना होगा। तो इन तीनों वायर में से कॉमन वायर को आइडेंटिफाई करने के लिए सिंपली आप मल्टीमीटर का इस्तेमाल कर सकते हो। ये जो मल्टीमीटर है, इस मल्टीमीटर को मैं कंटिन्यूटी पोजीशन पे लगा देता हूँ और लगाने के बाद जो मेरा वायर है, ये तीनों वायर, इन तीनों में से किसी भी दो वायर के साथ प्रोब को Connect कर दूंगा। इस प्रकार से प्रोब को Connect करने के बाद आपको ये देखना है कि जो आपका float switch है वो यदि नीचे की तरफ रहता है तो इस कंडीशन में आपको कंटिन्यूटी मिलना चाहिए। अभी के टाइम पे ऊपर की तरफ करने पे कंटिन्यूटी मिल रहा है तो ये हमारा वायर नहीं है। नीचे की तरफ करने के बाद इस वाले वायर में कंटिन्यूटी आएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारा कंटिन्यूटी आ रहा है, इसको ऊपर की तरफ करने पे बंद हो गया, मतलब कि अभी के टाइम पे हमें इन दोनों वायर का इस्तेमाल करना है। अभी के टाइम पे आपने नोटिस किया कि ये जो वायर है, इस वायर के साथ एक प्रोब को Connect करने के बाद इस वाले वायर के साथ भी कंटिन्यूटी आ रही है और इस वाले वायर के साथ, मतलब कि यदि मैं इसको नीचे की तरफ रखूं तो इस वाले वायर में कंटिन्यूटी आएगा और यदि मैं ऊपर की तरफ कर दूं तो यहाँ पे बंद हो गया। इसी प्रकार से यदि मैं एक प्रोब को केवल यहाँ पे चेंज कर दूं, इसके साथ Connect कर दूं और इसको यदि मैं ऊपर की तरफ करूं तो यहाँ पे कंटिन्यूटी आ जा रहा है, नीचे की तरफ करने पे बंद। मतलब कि अभी के टाइम पे ये जो वायर है, ये वाली वायर हमारा कॉमन है। इस वाले वायर में जो भी हम पावर सप्लाई देंगे वो पावर सप्लाई इन दोनों वायर में फ्लो होगा, ठीक है। तो हमें अभी के टाइम पे इस वाले वायर का इस्तेमाल करना है। तो ये जो वायर है, इस वायर को ले जाके जो हमारा selector switch है, इस selector switch का जो दो नंबर का पोजीशन है, इस पोजीशन का जो टर्मिनल होगा, मतलब कि ए टू टर्मिनल जो है, उस टर्मिनल के साथ इस वायर को Connect करना होगा। तो मैं यहाँ पे इसको डायरेक्टली Connect कर देता हूँ। अब ये जो दोनों वायर है, इन दोनों वायर में से जो एनसी कॉन्टेक्ट वाली वायर है, मतलब कि यदि आपका float switch नीचे की तरफ रहता है तो इस कंडीशन में जिस वाले वायर में आपको कंटिन्यूटी मिले या फिर जिस वाले वायर में पावर सप्लाई मिलेगा, उस वाले वायर का इस्तेमाल करना है ओवरहेड टैंक के लिए। ओवरहेड टैंक के लिए इस्तेमाल करोगे तो आपको एनसी कॉन्टेक्ट वाली वायर का इस्तेमाल करना होगा और अंडरग्राउंड टैंक के लिए आपको एनओ कॉन्टेक्ट का इस्तेमाल करना होगा। तो फिलहाल के टाइम पे हमें एनसी कॉन्टेक्ट इस्तेमाल करना है। तो ये जो वायर है, इस वायर को ले जाके जो मेरा यहाँ पे एनओ पुश बटन है, इस पुश बटन का जो कॉन्टैक्ट है, ये दोनों, इन दोनों कॉन्टैक्ट का जो आउटपुट वाली कॉन्टैक्ट है, उस कॉन्टैक्ट के साथ इस वाले वायर को Connect करना होगा। तो ये वायर थोड़ा सा छोटा है तो मैं यहाँ पे एक वायर का लूपिंग कर देता हूँ। इस वाले वायर को मैं यहाँ पे ज्वाइन कर देता हूँ और इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको लेके आता हूँ और यहाँ पे जो ये वाला कॉन्टैक्ट है इस कॉन्टैक्ट के साथ Connect कर दूंगा। इस वाले कॉन्टैक्ट पे दो वायर ऑलरेडी Connect है, तो यहाँ से एक वायर इस पॉइंट पे आया है, तो इसी पॉइंट पे मैं इस वाले वायर को Connect कर देता हूँ इस प्रकार से। तो ये जो motor है, इस motor को float switch के जरिए चालू और बंद करने के लिए पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो गया। अभी के टाइम पे मैंने केवल टेम्परेरी कनेक्शन बताया हूँ, इसलिए यहाँ पे देखने में गंदा लग रहा है, लेकिन जब भी आप कभी wiring करो तो पूरा प्रॉपर तरीके से ड्रेसिंग करते हुए wiring कर लीजिएगा। अब ये जो motor है, इस motor को यदि मुझे इस वाले पुश बटन के जरिए चालू और बंद करना है तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो selector switch है, इस selector switch को एक नंबर पोजीशन पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसको सेलेक्ट करने के बाद यदि मैं यहाँ पे स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करूं तो आप देख सकते हो यहाँ पे motor मेरा रन करना स्टार्ट कर दिया। इसको ऑफ करने के लिए सिंपली स्टॉप पुश बटन को प्रेस कर दूंगा, motor ऑफ। आप यहाँ पे देखिए motor चालू हो गया और यहाँ पे motor बंद हो गया। तो अभी के टाइम पे हम यहाँ पे पुश बटन का इस्तेमाल कर रहे हैं motor को चालू और बंद करने के लिए। अब यदि आप चाहते हो कि आपका जो motor है या फिर जो वाटर पंप है वो वाटर पंप आपका float switch के जरिए चालू और बंद हो, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये जो आपका selector switch है, इस selector switch को दो नंबर पोजीशन पे सेलेक्ट करना होगा। तो मैं यहाँ पे दो नंबर का पोजीशन सेलेक्ट कर देता हूँ। इसको सेलेक्ट करने के बाद यदि मेरा float switch नीचे की तरफ रहेगा तो इस कंडीशन में मेरा जो motor है वो चालू हो जाएगा। और यदि मेरा float switch ऊपर की तरफ चला जाता है, मतलब कि पानी का टैंक यदि फुल हो जाता है, तो इस कंडीशन में motor मेरा ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं पानी का टैंक जब खाली होगा तो motor मेरा चालू हो जाएगा और पानी का टैंक जब फुल होगा तो इस कंडीशन में motor मेरा ऑफ हो जाएगा। तो आज के इस video के द्वारा आपने ये सीखे कि किस प्रकार से हम float switch का कनेक्शन MK1 टाइप का जो starter होता है उसके साथ करेंगे। साथ ही साथ में जो हमारा पुश बटन होती है उसका भी इस्तेमाल करने के लिए किस प्रकार से selector switch का कनेक्शन करेंगे उसके बारे में भी आपको मैंने पूरा डिटेल से एक्सप्लेन कर दिया। दोस्तों float switch का कनेक्शन किस प्रकार से करोगे ये तो आपने सीख लिए। अब मान लीजिए कि आपका जो motor है उस motor को यदि आप रन करवा रहे हो और रनिंग कंडीशन में यदि कोई प्रॉब्लम आ जाता है, जैसे कि ओवर वोल्टेज, अंडर वोल्टेज, इस प्रकार से यदि कोई प्रॉब्लम आता है तो इस कंडीशन में आपको motor को प्रोटेक्ट करना होता है। यदि motor को ज्यादा वोल्टेज जाएगा तो आपका motor खराब हो सकता है, कम वोल्टेज पे भी motor पे इफेक्ट आती है। तो motor को ओवर वोल्टेज, अंडर वोल्टेज, इस प्रकार से जो भी प्रॉब्लम आती है उससे प्रोटेक्ट करने के लिए आपको starter के साथ में वोल्टेज मॉनिटरिंग रिले को Connect करना होता है। वोल्टेज मॉनिटरिंग रिले को किस प्रकार से इस वाले starter के साथ में Connect करेंगे इसका video मैंने ऑलरेडी बना दिया हूं। इस वाले video को देखने के लिए ये जो राइट वाली video है इस पर क्लिक करिए और इस video को देख लीजिए। इस वाले video के जरिए आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलने वाला है। I hope कि दोस्तों आपको ये video पसंद आया होगा। video पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।